नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है नए वीडियो में। आज की इस वीडियो में मैं BGMI जो BlueStacks पे जो लोग खेलते हैं उनके लिए सारी प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन लेके आया हूँ। जो जो प्रॉब्लम्स इस वीडियो में सॉल्व करने वाला हूँ उसके बारे में मैं टाइम स्टैम्प दे रखा हूँ। जो भी जिनको भी स्पेसिफिक प्रॉब्लम से संबंधित देखना है वो उस टाइम स्टैम्प पे जा सकते हैं। सबसे पहले जो आपको बेसिक सेटिंग BlueStacks में देखनी है, पहली बात तो आपको टास्क मैनेजर में जाके देखना है कि आपके पीसी में वर्चुअलाइजेशन इनेबल है कि नहीं है। यहाँ पे आपको सीपीयू पे क्लिक करने पे यहाँ पे देखिएगा वर्चुअलाइजेशन ये इनेबल होना चाहिए। अगर नहीं है तो आपको सिंपली अपना मदरबोर्ड का नाम सर्च करना है गूगल में, उसके आगे लिखना है हाउ टू इनेबल वर्चुअलाइजेशन, तो आपको गूगल पे कुछ न कुछ मिल जाएगा जहाँ से आपको वर्चुअलाइजेशन इनेबल करने में हेल्प हो जाएगी। दूसरा, आपको Bluestacks का नूगट 32 बिट वाला इंस्टॉल करना है। अगर आपने गलती से कोई और कर लिया है तो मैं आपको तरीका बताता हूँ। यहाँ से आपको Bluestacks इंस्टॉल करने पे Bluestacks मल्टी इंस्टेंस विंडो भी इंस्टॉल होगी। अगर नहीं हो तो आप आ, मतलब इंस्टॉल होगी, या अगर शॉर्टकट नहीं बनाओ तो आपको सर्च कर लेना है Bluestacks। सर्च करते ही यहाँ पे आपको मल्टी इंस्टेंस विंडो मिल जाएगी, उसको ओपन करना है। यहाँ पे आपको देखना है अगर नूगट थर्टी थर्टी टू बिट नहीं लिखा हो तो आपको इंस्टेंस पे क्लिक करना है, फ्रेश फ्रेश पे क्लिक करना है और यहाँ से आपको नूगट 32 बिट पे क्लिक करके नेक्स्ट पे क्लिक करके सीपीयू रैम वगैरह असाइन करके फिर उसको डाउनलोड होने देना है। और यहाँ पे एक और बनाया बना हुआ आएगा। अगर आपको ज़्यादा नहीं पता है तो एक और वीडियो मैंने बना रखा है, उस पर क्लिक करके आप देख सकते हैं। बाकी बेसिक जानकारी मैंने आपको दे दी है। उसके बाद आपको इसको खोलना है, BGMI को डाउनलोड कर लेना है और बाकी सेटिंग आप देख लीजिए अपने पीसी के हिसाब से। आपके आपको इनेबल हाई फ्रेम रेट को इनेबल करना है अगर आपको 90 FPS पे खेलना है तो, और display FPS during game play भी आप इनेबल कर सकते हैं। जो जो मेरी सेटिंग्स है वो मैं आपको बता रहा हूँ। यहाँ से आपको रेजोल्यूशन में ninety twenty into ten eighty कर लेना है अगर आपका मॉनिटर फुल एच डी है तो। उसके बाद graphics में यहाँ कॉम्पेटिबिलिटी पे होगा, आपको परफॉर्मेंस पे क्लिक कर लेना है और हर बार आपको सेव चेंजेस करना है और हर बार मतलब एक एक सेटिंग चेंज करने के बाद। फिर यहाँ से आपको डिवाइस में अगर आप चाहे तो माइक्रोफोन वगैरह सेलेक्ट कर सकते हैं, बाकी विंडोज़ डिफ़ॉल्ट में भी काम चल जाता है। उसके बाद प्रेफरेंस में जाके अगर आपको Ad block करनी है, जो Bluestacks की ऐड आती है साइड में इतना बड़ा पट्टा, उसको ब्लॉक करने के लिए यहाँ पे आपको इसको डिसेबल कर देना है। ये ऐसे ब्लू होगा, उसको क्लिक करेंगे तो ये ग्रीन हो जाएगा और सॉरी ये ऐसा वाइट सा हो जाएगा और लिखा आएगा डिसेबल और श्योर, दो ऑप्शन आएंगे, आपको डिसेबल पे क्लिक करना है और सेव चेंजेस पे क्लिक करना है। उसके बाद फ़ोन में जा जाके आपको Samsung Galaxy S twenty ultra select करके सेव चेंजेस पे क्लिक करना है। ये सारी सेटिंग तो होगी Bluestacks की। उसके बाद आपको इसको इंस्टॉल करना है gfx tool को। एक सेकेंड, पहले आपको BGMI को तो इंस्टॉल करना ही है। सात सौ आठ सौ एम बी की प्ले स्टोर से फाइल डाउनलोड होगी, उसके बाद उसको ओपन करोगे तो एक हज़ार एम बी का रिसोर्स पैक डाउनलोड होगा। ये दोनों चीज़ें डाउनलोड करने के बाद आपको गेम को बंद कर लेना है और यहाँ से भी हटा लेना है।
फिर आपको जी एफ एक्स टूल इंस्टॉल करके ओपन करना है। जी एफ एक्स टूल की ज़रूरत है अपन को 90 एफ पी एस एनेबल करने के लिए। उसके बाद अपन जी एफ एक्स टूल का यूज़ कहीं भी नहीं करेंगे, मतलब हर बार गेम ओपन करने के लिए जी एफ एक्स टूल का यूज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको। तो यहाँ से आपको ऐड को क्लोज़ कर लेना है। BGMI सेलेक्ट कर लिया है मैंने। फिर resolution ten ninety twenty into ten eighty selected है, नहीं हो तो आपको यहाँ से ड्रॉप डाउन में सेलेक्ट कर लेनी है। ग्राफिक यहाँ से आपको एक बार मन बना लेना है कि मेरे को कौन से ग्राफिक पे खेलना है, क्योंकि बाद में अगर आप गेम में चेंज करेंगे तो वो फिर वापस सिक्सटी एफ पी एस पे आ जाएगा। तो बैलेंस पे खेलना है मेरे को। यहाँ से आपको 90 एफ पी एस सेलेक्ट करने हैं और ये जो कलरफुल या क्लासिक कैसा खेलना चाहते हैं वो भी आप ग्राफिक्स का कलर भी चूज़ कर सकते हैं। उसके बाद बाकी सेटिंग्स मैं डिफ़ॉल्ट ही रहने दे रहा हूँ। यहाँ पे साउंड क्वालिटी मैंने अल्ट्रा कर रखी है और सेव कंट्रोल एनेबल किए हुए है। एक्सेप्ट करना है, ऐड को क्लोज़ करना है, आई अंडरस्टैंड पे क्लिक करना है, स्टोरेज में जाना है, क्लियर डेटा पे क्लिक करना है और बैक करना है, परमिशन में जाना है, अलाउ परमिशन कर देनी है दोनों, और वापस रन गेम पे क्लिक करना है। गेम को ओपन होने देना है, लॉगिन कर लेना है। चलिए ये हो गया लॉगिन। अब आपको बस एक चीज़ चेक करनी है, जो F P S meter enable है उसके ज़रिए मैं चेक कर पा रहा हूँ कि मेरा 90 एफ पी एस पे चल रहा है और ये भले ही हाई पे दिखा रहा है पर एफ पी एस 90 आ रहे हैं और गेम में भी 90 ही आएंगे। तो मेरे को बस ये चेक करना था। अब जी एफ एक्स टूल का काम ख़त्म, आपको गेम को क्लोज़ कर लेना है। इसको चाहे तो आप अनइंस्टॉल भी कर सकते हैं। अब बिना जी एफ एक्स टूल के अगर अपन गेम ऑन करेंगे, रुको एक सेकंड, मैं इसको बंद कर रहा हूँ, इसको भी बंद कर रहा हूँ, वापस गेम ऑन करेंगे तो सिर्फ आपको एक दिक्कत आएगी कि गेम 720p में चला जाएगा। तो उसका सोल्यूशन मैं बता रहा हूँ। तो वो सोल्यूशन लगाने के बाद आपको बार बार जी एफ एक्स टूल से गेम ओपन करने की झंझट ख़त्म हो जाएगा और सेटिंग्स वगैरह रीसेट नहीं होंगी और मैप भी ऑटोमेटिक डिलीट नहीं होंगे। ये रिसोर्स पैक तो कभी-कभी करना पड़ता है छब्बीस एम बी का, कोई बड़ी बात नहीं है इसमें। इसको डाउनलोड करने के बाद आपको गेम ओपन करना है। चलिए ये हो गया है, लेकिन आई थिंक गेम चला गया है 720p में। कंट्रोल से पता चल जाएगा, कंट्रोल अगर चिपके चिपके होंगे तो। हाँ, 720p में चला गया है, लेकिन 90 एफ पी एस अभी भी आ रहे हैं, आप देख सकते हैं। मैं एक सेकेंड गेम सेटिंग में जाके बता देता हूँ। सेटिंग ग्राफिक्स सेम वही पे है, बैलेंस और अल्ट्रा पे, पर 90 एफ पी एस आ रहे हैं। मतलब 90 एफ पी एस की प्रॉब्लम तो अपने ख़त्म हो गई। अब इसको बंद कर लेना है, यहाँ से आपको इसको भी क्लोज़ कर लेना है। वापस सेटिंग में जाना है BlueStacks की, यहाँ से आपको जाना है फ़ोन में, यहाँ से आपको क्रिएट कस्टम प्रोफाइल पे क्लिक करना है और जैसे मैं लिख रहा हूँ वैसे डिवाइस नेम लिखना है।
सेम जो मैं लिख रहा हूँ वही आपको लिखना है, तभी आपके, अ, वो 720p से 1080p पे आ जाएगा गेम। सेव चेंजेस पे क्लिक करना है। एक बार BlueStacks को आपको रीस्टार्ट कर लेना है। मैं रीस्टार्ट कर रहा हूँ। वापस से BlueStacks को खोलना है और अब 90 एफ पी एस तो आएंगे ही, साथ में आपके जो 720p आ रहा था गेम वो प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएगी, 1080p में आएगा गेम। और ये प्रॉब्लम ख़त्म होने के बाद अपन मैप डाउनलोड करने वाली जो समस्या है उसका सॉल्यूशन भी देखेंगे। वो मैप डाउनलोड की समस्या आपको तभी आती है जब आप जी एफ एक्स टूल वगैरह यूज़ करते हैं। ये वियर्ड रेजोल्यूशन में ओपन हो रहा है, कोई नहीं, अपन इसको एक बार रीस्टार्ट कर लेते हैं। अ, मैप डाउनलोड वाली समस्या आपके ऑटोमेटिक ख़त्म हो गई है क्योंकि आप कोई भी जी एफ एक्स टूल वगैरह यूज़ नहीं कर रहे हो। तो जी एफ एक्स टूल शुरू में अपन ने सिर्फ 90 एफ पी एस इनेबल करने के लिए यूज़ किया, उसके बाद एक बार भी यूज़ नहीं करने वाले अपन, और उसको मैंने अनइंस्टॉल भी कर दिया है। और अब जब गेम खुलेगा तो वो 1080p में खुलेगा, साथ ही 90 एफ पी एस इनेबल होंगे। देखते हैं कैसा होता है। खुल गया गेम, हाँ देख सकते हैं 1080p में है गेम, बिल्कुल प्रॉपर। सेटिंग में जाएंगे अपन और graphics यहाँ पे 80-90 वेरी कर रहे हैं पर 90 एफ पी एस पे है। यहाँ से आपको जो चेंजेस करने हैं, मान लो मैं अब कुछ भी चेंजेस या कंट्रोल्स वगैरह चेंज करता हूँ तो वो हटेंगे नहीं। जैसे मैं व्हीकल का इस पे जॉयस्टिक पिक कर दिया, सेंसिटिविटी पिकअप और ये सारे जो भी, ये कोई भी कंट्रोल हटा नहीं है यहाँ से। और अब भी अगर आप, आ, इसमें छेड़छाड़ नहीं करनी है आपको, अगर गेम में अगर ये graphics वगैरह आप छेड़ेंगे तो आपका वापस 60 एफ पी एस पे रीसेट हो जाएगा, बाकी तो कोई दिक्कत नहीं आएगी, लेकिन 60 एफ पी एस पे रीसेट हो जाएगा, जो कि बहुत ही प्रॉब्लम वाली बात है। और उसके बाद आपको जो भी कंट्रोल्स वगैरह चेंज करने कर सकते हैं, जो भी मैप वगैरह डाउनलोड करना चाहते हैं कर सकते हैं। जैसे मैं अभी आपको छोटा सा ये करके दिखाता हूँ, एच डी जो ऑडियो पैक है वो डाउनलोड कर रहा हूँ। उसके बाद मैं गेम को रीस्टार्ट करूँगा और आप देखेंगे कि ये पैक डिलीट नहीं हुआ है, वैसा का वैसा पड़ा है और गेम भी 1080p और 90 एफ पी एस पे चल रहा है। चलिए इसको डाउनलोड होने देता हूँ मैं। कभी कभार क्या होता है कि अपन, अ, गेम खोलते हैं तो उसमें graphics आधे लोड ही नहीं हो रहे, तो उस टाइम आपको कुछ नहीं करना है, गेम को बंद करके चालू करना है। तो 26 एम बी का एक एच डी पैक डाउनलोड होता है, वो होगा और वापस आपके graphics आ जाएंगे। वो कोई बड़ी बात नहीं है, बड़ी दिक्कत नहीं है। उसका सोल्यूशन भी मैं ढूंढ रहा हूँ, वैसे मुझे मिलेगा तो आपको बता दूंगा। पर जो मेन मैप, बड़े बड़े मैप अपन ने दस जी बी का सारा आइकन पैक वगैरह डाउनलोड कर रखा है, ये लेगेसी, क्लासिक, रिसेंट और ये सारे, और ये डिलीट हो जाए तो दिक्कत है हर बार, और क्लासिक मैप्स वगैरह। तो इसलिए इसका सॉल्यूशन तो यही है कि आपको graphic, um, G F X tool first time use करना है 90 एफ पी एस इनेबल करने के लिए, उसके बाद उसको डिलीट कर देना है। उसके बाद जो मैंने किया डिवाइस नेम चेंज करना है, उससे आपके वापस 1080p में हो जाएगा गेम।
और उसके बाद आप यूज़ कर सकते हैं बेसिक। अभी जैसे ये हो गया एच डी पैक डाउनलोड, अभी मैं इसको रीस्टार्ट करके बताऊंगा कि ये डिलीट नहीं हुआ है, ऐसा का वैसा पड़ा है। जैसे मैंने हटा दिया इसको, वापस ऑन किया, चलिए ये आप देख सकते हैं वापस 1080p में गेम लोड हुआ है, 90 fps आ रहे हैं। और यहाँ से अगर मैं बताऊँ आपको तो हाई क्वालिटी इमेज और ऑडियो पैक जो मैंने डाउनलोड किया था वो डिलीट नहीं हुआ है, वो अभी भी पड़ा है। तो इसका मतलब जो मैप वगैरह आप डाउनलोड करोगे, ये दो सेटिंग करने के बाद आप बिल्कुल फ्रीली गेम खेल सकते हो। आपको हर बार gfx tool use करने की ज़रूरत नहीं है, कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, आपको बस BlueStacks खोलना है, गेम को लोड करना है और खेलना है बस। एक और जो दो चीज़ों के जवाब तो मैंने दे दिए, 90 fps परमानेंटली कैसे आपको अनलॉक करने हैं और 1080p में गेम को परमानेंटली कैसे खेलना है, दो चीज़ें हो गई। तीसरा जो gfx tool हर बार आपको यूज़ करना पड़ता था उसका सोल्यूशन भी हो गया। अब जो मैप ऑटो डिलीट था वो भी मैंने आपको बता दिया, तो चार प्रॉब्लम मैंने फिक्स कर दी। और जो सेटिंग वगैरह रीसेट होती है वो भी अब नहीं होगी, तो ये पांचों प्रॉब्लम फिक्स हो गई। Bluestacks में ऐड बंद, बंद करने का तरीका मैंने सबसे पहले आपको बता दिया। अब जो कंट्रोल्स वगैरह है इनको कैसे फिक्स करना है ये मैं बता देता हूँ। यहाँ से आपको कंट्रोल एडिटर पे क्लिक करना है। इससे पहले आप गेम ओपन कर ले तो बेटर रहेगा, मैं कर लेता हूँ। यहाँ से आप रिसेंट पे पड़ा होगा, गेम को ओपन करना है, यहाँ से सेटिंग में जाना है, कस्टमाइज बटन पे क्लिक करना है। सबसे पहले आपको व्हीकल में सिंगल जॉयस्टिक वाले इस ऑप्शन को चूज़ कर लेना है। बाय डिफ़ॉल्ट ये वाला चूज़ होता है, लेकिन आपको ये वाला चूज़ करना है तो आप बेसिक जो W A S D button होते हैं उनसे गाड़ी को कंट्रोल कर पाएंगे। लेकिन गाड़ी से उतरना और गाड़ी में बैठना जो दो ऑप्शन होते हैं उनको आपको यहाँ पे कैरेक्टर में जाके कस्टमाइज़ पे क्लिक करना है। यहाँ से सबसे पहले आपको रीसेट कर लेना है, या फिर आप चाहे तो इसमें लेआउट दूसरा यूज़ कर सकते हैं। अगर आप गेम फ़ोन और पीसी दोनों से खेलते हैं तो दो अलग-अलग लेआउट यूज़ कर सकते हैं, एक फ़ोन के लिए एक पीसी के लिए। मैं पीसी में ही खेलता हूँ तो रीसेट कर लिया मैंने। रीसेट करने के बाद यहाँ से आपको कंट्रोल सेंटर में जाना है और ये पहले माउस सेंसिटिविटी वगैरह आप कम कर सकते हैं, ये बहुत ज़्यादा है, मैं इसको पॉइंट टेन पे कर देता हूँ मेरे पीसी के हिसाब से, क्योंकि मैं 800 डी पी आई पे खेलता हूँ तो मैंने कम कर दिया है। अगर आपके कम डी पी आई हो, आप अपने हिसाब से गेम में मूवमेंट के हिसाब से इस सेंसिटिविटी को कम कर सकते हैं, ये माउस की सेंसिटिविटी है। यहाँ से आपको चाहे तो आप 1080p स्टैंडर्ड में जाके कस्टमाइज़ कर सकते हैं या फिर आप चाहे तो स्मार्ट में जाके कर सकते हैं। मैं 1080p स्टैंडर्ड का मेरे पास पड़ा है कंट्रोल पूरा, उस पर आपको नीचे कंट्रोल एडिटर पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे जो दो ऑप्शन ऊपर दिख रहे हैं, यहाँ से आप सेटिंग्स अपलोड और इंपोर्ट कर सकते हो, मतलब एक्सपोर्ट और इंपोर्ट कर सकते हो। मेरे पास पहले से पड़ी है, मैंने सेटिंग सेव कर रखी है, तो मैं इंपोर्ट पे क्लिक करता हूँ। यहाँ से ये जो सेव्ड फाइल है सी एफ जी फाइल, इसको इंपोर्ट कर रहा हूँ। यहाँ से सबको चूज़ कर लेता हूँ, सेलेक्ट ऑल, और इंपोर्ट पे क्लिक करता हूँ।
इंपोर्ट हो चुकी है सारी सेटिंग्स। जैसे ही ये मैंने इंपोर्ट की तो यहाँ अलग से ऑप्शन आ गया एडिटेड, जो मैंने इंपोर्ट की है वो वाली फाइल दिखा रही है। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने अलग अलग कर रखे हैं, कैप्स लॉक से मैप खोलना चूज़ कर रखा है और माउस बटन जो मेरा एक्स्ट्रा माउस बटन है उससे माउस को लॉक और अनलॉक करना कर रखा है। और जो भी आपको जैसे ये कस्टमाइज़ मैंने करना था कि मेरा फर्स्ट जो वेपन है माउस व्हील अप करने से आए और दूसरा वेपन है माउस व्हील डाउन करने से आए। जैसे आप कैरी पे कुछ भी बटन सेट करना चाहते हैं कि तो क्लिक करना है आपको सिंपली, और जो बटन आप सेट करना चाहते हैं उस पर प्रेस करना है तो ये बटन सेट हो जाएगा। जैसे मैं बैक स्पेस सेट करना चाह रहा हूँ या फिर ये वाला बटन या फिर ये वाला बटन, कोई भी बटन जो आपको सेट करना है उस पर क्लिक करना है। उसके बाद अगर आप ये बटन नहीं करना चाहते तो यहाँ क्रॉस पे क्लिक करना है, यह हट जाएगा। वैसे ये डब्ल्यू एस डी तो है ही बेसिक, यहाँ से आपको सेटिंग में जाना है। यहाँ पे जो स्पीड मॉडिफायर में शिफ्ट है इसकी जगह आपको डब्ल्यू पे क्लिक कर लेना है, जिससे कि आपको स्प्रिंट करने के लिए आपके कैरेक्टर को शिफ्ट नहीं दबाना पड़ेगा हर बार, डब्ल्यू दबाने से वो भागने लगेगा। चलो यहाँ से आपको ड्राइव पे ऐप सेट कर सकते हो ताकि आपको ईजी रहे, या जो भी बटन आपको सेट लगे वो कर सकते हो। मेरी जो सेटिंग है उसके आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, जो भी मैंने अभी इंपोर्ट की है। आपको सिंपली वापस कंट्रोल एडिटर में जाके यहाँ से इंपोर्ट कर लेनी है, या फिर आपने जो भी सेटिंग वगैरह अपने हिसाब से कस्टमाइज़ कर ली हो उसके बाद एक्सपोर्ट करना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक करना है आपको, और यहाँ से सेलेक्ट ऑल कर सकते हैं या फिर 1080p स्टैंडर्ड सिर्फ यही कर सकते हैं। एक्सपोर्ट पे क्लिक करना है, जहाँ पे सेव करना है वहाँ पे आ, आ, मतलब लोकेशन पे जाना है आपको जिस जगह पे सेव करना चाहते हैं। जैसे मैं डेस्कटॉप पे सेव करना चाहता हूँ, सेव पे क्लिक किया तो वो सेव हो जाएगा। बाद में मैं यहाँ पे इंपोर्ट में जाके वापस इंपोर्ट कर सकता हूँ जो भी सेटिंग्स है। तो ये सारी सेटिंग्स मेरे हिसाब से सही है। मैंने मार्कर पे माउस बटन टू सेट कर रखा है और एग्जिट व्हीकल पे एफ पे क्लिक कर रखा है और ड्राइव के लिए भी एफ पे क्लिक है। और यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हो कुछ भी पिकअप करने के लिए मैंने टू पे क्लिक कर रखा है। ये सारी चीज़ें आप अपने हिसाब से कर सकते हो, जो भी आप बटन आपको सूटेबल लगे वो सारे सेट करने के बाद आपको यहाँ से सेव पे क्लिक कर लेना है और सेव पे क्लिक करने के बाद ये सेव हो जाएगा। वैसे मैंने ये फालतू कुछ बटन किए हैं उनको हटा देता हूँ। और ये बॉम्ब कैंसिल के लिए भी मैंने ऐप रख रखा है और गाड़ी गेट इन के लिए जी रख रखा है, डोर ओपन के लिए ऐप है और सिंगल क्लिक सिंगल करने के लिए बी पे क्लिक कर रखा है। उसके अलावा जेड के लिए प्रोन, सी से क्राउच, एक्स से क्या बोलते हैं दीवार के ऊपर से जंप और इस पे से नॉर्मल जंप, एंटर से क्या बोलते हैं कैंडिडेट साइड और उसके बीच में स्कोप के बीच में स्विच स्विच करने के लिए और राइट क्लिक से स्कोप ओपन। बाकी सारे बेसिक सेटिंग्स है। ये एफ मैंने इसलिए कि वो अनफॉलो और जंप करने के लिए, पैराशूट अनफॉलो एंड या फिर प्लेन से जंप करने के लिए ये वाला ऐप रख रखा है। बाकी मैं बाकी चीज़ें माउस से कंट्रोल करता हूँ और यही है सारी सेटिंग्स। अगर आपको इसमें कुछ भी समझ में नहीं आया तो कमेंट में कमेंट करके आप पूछ सकते हैं। बाकी मैंने पूरी कोशिश की आपको बिल्कुल क्लियरिटी बता सकूँ। उसके बाद इसको क्लोज़ कर लेना है, यहाँ से एग्जिट कर लेना है। ये जो बटन्स अभी भी दिख रहे हैं इनको हटाने के लिए आपको यहाँ पे वापस कंट्रोल इस वाले पे क्लिक करना है और यहाँ से आप या तो ओपेसिटी डाउन कर सकते हैं और या फिर इसको अगर ऑफ़ कर देंगे तो भी दिखेंगे नहीं। दोनों में से कोई भी एक काम कर लेना है। मैंने ओपेसिटी ड्रॉप कर दी है तो ये अब दिख नहीं रहे। यहाँ से आपको कट कर लेना है और वापस गेम गेम में आ जाना है, गेम को एंजॉय करना है। यहाँ से आप सारे पैक्स वगैरह डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद आपको बार बार डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मैं सारे डाउनलोड पे लगा देता हूँ ताकि सारी स्किन्स वगैरह दिखे मेरे को और बंदे नंगे पुंगे नहीं दिखे। आई होप मैंने सारे जो भी सवाल है BlueStacks से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम्स है उनका सॉल्यूशन बता दिया है। अगर कोई भी चीज़ मेरे से छूट गई है तो कमेंट में ज़रूर पूछें और आपके सजेशन मुझे दे कि मैं क्या बेटर कर सकता हूँ अपने वीडियो को बेहतर बनाने के लिए। और BGMI और आईपैड और Bluestacks और भी पीसी टेक और मोबाइल टेक से रिलेटेड वीडियोज़ के लिए मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। इस वीडियो में अगर आपकी कुछ हेल्प हुई हो तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं।
Marked a location.
दो नंबर मार्क कर।
Marked a location. Marked an airdrop. Help!